Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बाई जो Assam premier club T twenty championship की, जो कि मैच होने वाला है यहाँ से Sonari town club versus club Tiranga के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जा सकते हैं, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में लेके जा सकते हैं, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहने वाला है, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार और लास्ट में हमारी फैंटासी टीम देख लेते हैं एक बार कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से अवॉइड करके जा सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर कर लेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करिए इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यार फाइनल अपडेट आगे आने वाले और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको इसी चैनल पर मिलते रहेगा। क्योंकि आज ही के दिन में हम लोग आगे असम टी ट्वेंटी तो यही है और इसके साथ साथ मलेशिया टी ट्वेंटी कवर करने वाले हैं और उसके साथ साथ Malaysia club T twenty invitation जो शुरू हो रहा है वो भी कवर करने वाले हैं और उसके साथ साथ ओमान डी ट्वेंटी, तो ये सॉरी ओमान डी टेन, ये सारी मैचेस इसी चैनल पर कवर करने वाले हैं। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि मेरी फाइनल टीम और मेरी फाइनल अपडेट आपको वहीं पर मिलेगी। तो टेलीग्राम से जुड़ने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक अटैच कर दिया। इनकेस अगर लिंक वर्क ना करो टेलीग्राम में जाकर सर्च करिएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च करिएगा F D C at the rate sorry at the rate F D C twenty seven, आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी। तो आइए चलिए बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच दोपहर में एक बजे अमीगांव क्रिकेट ग्राउंड गुवाहाटी असम में खेला जाएगा। वैसे तो यहाँ से बैटिंग फ्रेंडली पिच है, लेकिन यहाँ से रन ज़्यादा बनते नहीं है और यहाँ से रन बनते तो यहाँ से दो ही टीम रन बना सकती है, वो है एक आर सी एल और यहाँ से सी एल टी। तो यहाँ से मैच होने वाली ये सी एल टी की। तो अगर सी एल टी पहले बैटिंग करवाएगी तो आपको आराम से एक सौ पचास प्लस स्कोर बनता हुआ आराम से दिखेगा, इससे ज़्यादा भी हो सकता है। और अगर एस टी सी पहले बैटिंग करवाएगी तो आपको स्कोर एक सौ बीस से एक सौ तीस के रन के आसपास बनता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि सी एल टी टीम काफ़ी तगड़ी टीम है और ये अकेली टीम है। यहाँ से चेजिंग, चेजिंग रिकॉर्ड आप देख सकते हो, नौ मैच के अंदर छः बार चेजिंग, पहली बैटिंग करने वाली टीम ने जीती, तीन बार चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो यहाँ से पहली बैटिंग करने वाली टीम को काफ़ी सारा एडवांटेज है, लेकिन यहाँ से सी एल टी एक अकेली टीम ऐसी है जिसने दो बार यहाँ से चेजिंग करते हुए जीता है और यहाँ से एक मैच जो एन एस ए ने जीता है वो तो यहाँ से जेड सी सी के सामने जीता था, जो कि इस टूर्नामेंट की सबसे कमजोर टीम है। तो यहाँ से सी एल टी के जीतने के चांसेस थोड़े से हाई लग रहे हैं। बाकी पहले बैटिंग करवाएंगे तो एक बड़ा स्कोर देखने को मिल जाएगा आपको। बात करते हैं यहाँ से सोनारी टाउन क्लब की, तो तीन मैच में से एक ही मैच जीता है, दो मैच वो हार के आ रही है और इस मैच को भी समझ लीजिए कि हारने के चांसेस उनके थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं। बाकी सुरोजित राजकोनवर यहाँ से ओपनिंग करवा रहे हैं, रिकॉर्ड्स इतने कुछ खास नहीं लग रहे, सॉरी रिकॉर्ड्स तो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ से बैटिंग में अभी तक इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं है। बाकी ओवरऑल वो ओवर्स भी करवा लेते हैं, उनसाठ मैच के अंदर पच्चीस विकेट्स भी है, तो कभी भी ओवर्स भी करवा सकते हैं, लेकिन अभी तक ओवर्स भी नहीं की, क्योंकि यार उनके पास ऑप्शंस बहुत ही ज़्यादा है यहाँ से बॉलिंग के, तो बॉलिंग तो करवाएंगे नहीं, तो यहाँ से बैटिंग सेक्शन में उसे उनको लेना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। और वैसे भी आ, इनके सामने वाले की बॉलिंग अटैक बहुत ही तगड़ी है, तो यहाँ से I think के जैसे आ, मेरी गट फीलिंग कह रही है ऐसे तो टॉप ऑर्डर तो उनका फेल होने ही वाला है, क्योंकि यार शुरुआत के अंदर वो लोग अच्छी खासी विकेट्स निकाल लेते हैं। फिर भी यार विशाल शाइकिया जो कि दोनों ही मैच के अंदर जीरो और एक रन किया है और वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी उनके ठीक ठाक है, तो इनको लेना भी थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। रजनीक मगर को भी लेना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। तो ये सारे प्लेयर्स हैं, ले सकते हो, प्लेयर्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन सामने बॉलिंग अटैक भी बहुत ही ज़बरदस्त है। देखो इनमें से कोई भी अगर बड़ा बड़ी पारी खेल जाए तो मुझे ब्लेम मत करेगा। बाकी मुझे लग रहा है तब तक स्मॉल लीग के लिए ये जो प्लेयर्स है इतने इंपॉर्टेंस नहीं है। बाकी आप थोड़े से रिस्की खेल सकते हो तो उनको ले सकते हो। बाकी प्रत्युष बोरा इस टीम के लिए हमारे लिए वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। बैटिंग से भी थोड़े से ऊपर आते हैं और ओवर्स भी करवा लेते हैं। पहले मैच के अंदर एक विकेट भी चटकाया था, ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी काफ़ी अच्छे हैं, तिरपन मैचेस के अंदर पच्चीस की एवरेज है और यहाँ से छत्तीस विकेट्स भी निकाले हुए। तो इस टीम की बात करें तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। संजीव बर्मन तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इवन कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप के तौर पर यहाँ से संजीव बर्मन को ट्राई कर सकते हो, लेकिन यहाँ से बैटिंग से इतना कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है इनका अभी तक। बाकी ओवरऑल रिकॉर्ड्स तो काफ़ी अच्छे हैं, तो देख लेते हैं इनके बारे में लास्ट में चर्चा करते हैं। लेकिन एज ए प्लेयर तो इंपॉर्टेंट पिक है ही। इरफान अंसारी को विकेट कीपिंग सेक्शन में ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच के अंदर छब्बीस रन का स्कोर किया था, वैसे ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी उनके ठीक ठाक है, तो ट्राई करना हो तो इरफान अंसारी को जरूर ले सकते हो। कौनसंग बोपत्रा गोहिन को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है, क्योंकि लास्ट मैच के अंदर उन्होंने ओवर्स नहीं किए। बाकी ओवर्स करेंगे तो विकेट जरूर निकालेंगे। 41 मैचेस के अंदर 50 विकेट है उनके खाते में, तो ओवर्स नहीं करवाएंगे तब तक थोड़े से हमारे लिए रिस्की हो सकते हैं। खुंडलुंग तो वो भी कंसिस्टेंसी से परफॉर्मेंस नहीं है उनका, एक ही मैच के अंदर अभी तक विकेट निकाला है, तो देख लेते हैं अगर कोई अच्छी चॉइस ना मिले तभी इनके ऊपर ट्राई कर सकते हैं। बाकी रिडीप मोहन एक अच्छी चॉइस है, इनको जरूर लेके जाएंगे। पुलकित जैन को लेके जाएंगे और यहाँ से विशाल नेवर को जरूर लेके जा सकते हैं, क्योंकि डेथ ओवर्स में ये बंदा गेंदबाजी करता है। यहाँ से विशाल नेवर, तो इनको जरूर ट्राई कर सकते हो। स्टार्टिंग ओवर्स में कौन रहता है, यहाँ से आर मोहन और यहाँ से बी नेवर स्टार्टिंग में रहेंगे। और डेथ ओवर्स की बात करें तो आर मोहन और यहाँ से बी नेवर डेथ ओवर्स में भी ये दोनों ही गेंदबाजी करेंगे, तो ये दोनों ही प्लेयर्स को आ, लेके जाना है हमें। बेंच की बात करें तो बेंच तो काफ़ी लंबा है इनका। ऋतुराज विश्वास है, यहाँ से अनूप भोटेल हो गए, यहाँ से ज्योति बरुआ, मुजाकिर अली, तो इनमें से कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो अगर यहाँ से खेलें तो यहाँ से ऋतुराज विश्वास अगर खेलते हैं तो ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं हमारे लिए। यहाँ से अनूप ज्योति बरुआ खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, और यहाँ से मुजाकिर अली तो वो खेलते हैं तो वो भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो देख लेते हैं कोई भी खेलेगा तो इनके स्टेट्स तो आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा। आइए चलिए बात करते हैं यहाँ से टीम क्लब त्रिरंगा की। तो तीन मैच खेला है, तीनों ही मैच जीत के आ रही है और यहाँ से दो बार उसने चेजिंग करते हुए जीता, और इस पेज के ऊपर चेजिंग करते जीतना यानी कि एक वर्ल्ड कप जीतने वाली फीलिंग आएगी आपको बस। <laughs> यहाँ से जोक सपाट, लेकिन यहाँ से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है उनका। और उनका मेन रीजन यहाँ से ओपनर उनका पल्लव कुमार दास, जो कि स्टेट लेवल की टीम की तरफ से खेलता है, वहाँ पर भी ओपनिंग करवाता है और यहाँ पर भी ओपनिंग करवाता है। पिछले दोनों ही मैच के अंदर ओवर्स भी किए लेकिन विकेट नहीं मिला है, लेकिन फिर भी हमारे लिए एज ए प्लेयर तो इंपॉर्टेंट है। इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए सीधी चॉइस रहने वाली है पल्लव कुमार दास, तो इनको जरूर लेके जाएंगे हम लोग। विशाल शाह इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे, तीनों ही मैचेस के अंदर इतना कुछ खास परफॉर्मेंस दिया नहीं है, लेकिन यहाँ से अगर ये टीम यानी कि सीएलटी अगर चेजिंग करवाती है तो इनको आप जरूर लेके जा सकते हो। बाकी पहली बैटिंग के अंदर एक बार फिर से यहाँ से विशाल शाह आउट होते हुए दिख सकते हैं। देखिए भाई मैं कोई भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूँ, मैं मेरी गट फीलिंग के अनुसार बोल रहा हूँ। आप अगर अपनी तरफ से लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी संदीप पॉल थोड़े से रिस्की रहेंगे, लेकिन यहाँ से Sandeep Paul wicket keeping section में और आपको कैचिंग से स्टंपिंग से अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकते हैं। खासतौर से कैचिंग और रन आउट से बहुत अच्छे पॉइंट्स देते हैं। बैटिंग से तो आप देख सकते हो तीनों ही मैच के अंदर, तीन मैच के अंदर सिर्फ आठ रन किए, लेकिन फिर भी इनके पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा है। हम लोग लास्ट के लास्ट में इनके बारे में देखते हैं। बाकी गोगोई इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। लास्ट मैच की बात करें तो तैंतीस रन का स्कोर किया, इससे पहले सत्ताईस और उनतीस, तो लगातार ठीक ठाक परफॉर्मेंस ही दे रहे तो as a player important pick बनते हैं। गौरव गौरव तलुकदार लास्ट मैच खेले थे जहाँ पर बारह रन का स्कोर किया, इसके पहले एक मैच खेले थे जहाँ पर उनको खेलने का मौका ही नहीं मिला था, तो यहाँ से थोड़े से रिस्की रहेंगे। तो स्मॉल लीग वगैरह में मैं तो ट्राई करने का नहीं बोलूँगा, ग्रैंड लीग में ट्राई कर, कर सकते हो, क्योंकि वैसे तो ओवरऑल रिकॉर्ड्स उनके काफ़ी अच्छे हैं, तो ग्रैंड लीग वगैरह में ट्राई कर सकते हो। और बाकी नील नीलोत्पल दास ने पहली मैच के अंदर ओवर्स की विकेट निकाला, दूसरी मैच के अंदर ओवर्स नहीं की, तो ये थोड़े से रिस्की रहेंगे। और वैसे भी बैटिंग से काफ़ी नीचे आते हैं, रेगुलर बेसिस पर ओवर्स करवाते नहीं भी, तो इनको थोड़ा सा लेना रिस्की हो सकता है। अभी इंपॉर्टेंस कौन है, तो इंपॉर्टेंस की यहाँ पर लाइन लगी है, तो ये सारों को ही लेके जाएंगे यहाँ से। इनको आप एक टाइम पर ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन यहाँ से ए दास, के दास, पराग बर्मन और यहाँ से प्रीति श्रेय, तो इनमें से एक भी बॉलर को यहाँ से छोड़ने के बारे में सोचिएगा भी मत, क्योंकि ये सारे जो बॉलर्स हैं वो यहाँ से जो भी सीएलटी मैच जीत रही है ना, वो इन्हीं के बदौलत जीत रही है, क्योंकि हर एक मैच के अंदर सारे जो बॉलर्स हैं हर एक मैच के अंदर विकेट्स निकाल रहे हैं। और यहाँ से कोई भी एक बंदा यहाँ से ये चारों में से कोई भी एक बंदा बंडल्स में निकाल विकेट निकाल रहे हैं। देखिए पहली मैच की बात करें तो पहली मैच के यहाँ से बंडल में विकेट निकाला किसने, यहाँ से प्रीति श्रेय ने और यहाँ से पराग बर्मन ने पहली मैच के अंदर बंडल्स में विकेट निकाला। दूसरी मैच की बात करें तो किसने निकाला, यहाँ से ए दास और यहाँ से के दास, दोनों ने दो दो विकेट निकाले, बंडल में विकेट निकाल दिया। फिर एक बार बात करते हैं हम लोग लास्ट मैच की, यानी कि आ, कल की मैच की बात करते हैं, यहाँ से ए दास ने बल्क में विकेट निकाला और यहाँ से पी बर्मन ने बल्क में विकेट निकाला। तो यहाँ से हर एक मैच के अंदर कोई भी एक बंदा यहाँ से तीन चार विकेट निकाल रहा है, तो ये चारों ही बॉलर्स को हम लेके जाएंगे। इवन कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप भी चारों ही बॉलर्स में से किसी को भी आप दे सकते हो। और खास तौर से यहाँ से मैं सजेस्ट करूँगा ए दास और यहाँ से पी बर्मन, ये दोनों ही कैप्टनशिप और वाइस कैप्टनशिप के लिए भी एक अच्छी चॉइस और डिफरेंशियल चॉइस बन सकते हैं। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करूँ तो यहाँ से ए दास और के दास स्टार्टिंग में आते हैं और डेथ ओवर्स में यहाँ से ए दास और के दास स्टार्टिंग डेथ में भी आते हैं, यहाँ से पी दास आते हैं डेथ में। आज एक गेंदबाजी की थी यहाँ से पी दास ने, तो यहाँ से इनको ले सकते हो। सॉरी थोड़ी सी कन्फ्यूजन भी हो सकती है क्योंकि पी दास की जगह पर यहाँ से पी रे हो सकता है, नहीं नहीं तो यहाँ से कन्फ्यूजन है, यहाँ से पी रे कर दीजिएगा। यहाँ से पी रे ने लास्ट मैच के अंदर डाली थी डेथ ओवर्स। तो इनमें से अभी बेंच से कोई खेलेगा तो इनके स्टेट्स में आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दूंगा, लेकिन फिर भी आप एक बार स्क्रीनशॉट वगैरह लेना, लेना चाहो अपने हिसाब से कुछ डीपली एनालिसिस करना चाहो तो एक बार जरूर देख लेते हो। बाकी जो भी नया प्लेयर खेलेगा उनके स्टेट्स में आपको टेलीग्राम में जरूर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो आइए चलिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रहने वाली है, कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है, कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे अवॉइड करके जा सकते हैं।
तो विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैं यहाँ से अंसारी के साथ जाऊँगा, आप देख सकते हो। सिर्फ तीन मैच के अंदर आठ रन किए, लेकिन पॉइंट्स देख सकते हो सेवेंटी थ्री पॉइंट है। तो ये सारे जो है वहाँ से कैचिंग से, स्टंपिंग से और यहाँ से रन आउट से दिए हुए पॉइंट्स। तो इनको कुछ डिफरेंस करना चाहो तो ये कुछ ट्राई कर सकते हो कि एस बॉल को इस हिसाब से लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी बैटिंग से इतना कोई खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो पी दास तो हमारी टीम में रहने वाले हैं, यहाँ से पी बोरा और यहाँ से एम गोगोई को मैंने पिक पिक करके जाने वाला हूँ। बाकी यहाँ से ऑप्शन सारे मैंने बता दिए आपको। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो एस बर्मन और यहाँ से पी जैन को मैंने पिक किया हुआ है, तो ये दोनों प्लेयर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे। इतना वो बाकी कोई ऑप्शंस दिखा नहीं अच्छा। हाँ, एन दास वगैरह को लेना हो तो अपने हिसाब से अकॉर्डिंग ले सकते हो। बाकी बॉलिंग सेक्शन की बात करो तो इनका जो मेन सेक्शन है वो बॉलिंग सेक्शन है। तो पी बर्मन, ए दास, के दास और यहाँ से पी रे, ये चारों बॉलर्स को लूँगा। और यहाँ से सामने वाली टीम का यानी कि एस टी सी का यहाँ से एक बॉलर्स मैंने पिक किया जो है आर मोहन। बाकी आप कुनलुंग को लेना चाहो तो कुनलुंग को ले सकते हो। और यहाँ से मगर को एक बार ट्राई करना चाहो या फिर नेवर को ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, क्योंकि डेथ ओवर्स में एक गेंदबाजी करता है। तो मेरी टीम कुछ इस तरह से रह सकती है। कैप्टन तो हमारे रहेंगे यहाँ से पी दास और वाइस कैप्टनशिप मैंने पी रे को दी है। ऑप्शंस मैंने सारे बता दिए आपको, फिर भी एक बार बता दे रहा हूँ। ये हैं, ये और यहाँ से ये, ये चारों में तीनों में से किसी को भी आप दे सकते हो, कोई भी बंदा यहाँ से परफॉर्मेंस करता हुआ नजर आ सकता है। तो मेरी टीम भी कुछ इस तरह से रह सकती है, लेकिन याद रहे ये डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको मिलेगी टेलीग्राम में फाइनल लाइनअप के बाद। तो टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल मत भूलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मैंने लिंक अटैच कर दिया, इनकेस अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिलेगा, सिंपली उसे ज्वाइन कर लेना। तो यहाँ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। बाकी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस की वीडियो आपको जल्दी से जल्दी मिलते रहे। और आज ही के दिन में दो नई टूर्नामेंट शुरू हो गई, एक है Malaysia club T twenty invitation और एक है ओमान डी टेन, जो कि हम लोग कवर करने वाले हैं। तो इस दोनों मैचेस की वीडियो आपको मिल जाए तो इसके लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और टेलीग्राम से जुड़ जाओ, क्योंकि फाइनल अपडेट और फाइनल टीम आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप पूरा वीडियो देखते रहो, अच्छा एनालिसिस करते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी मीटिंग करते रहो। बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।